So hello traders and welcome to the new video. So friends, आज की वीडियो में हम लोग Thursday 24 March के लिए चार बहुत ही बढ़िया स्टॉक्स देखने वाले हैं, क्योंकि मुझे आज चार ही स्टॉक्स मिले हैं। साथ में आपको मैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी का भी एक डिटेल एनालिसिस बताऊंगा, जिससे कि आपको ओवरऑल मार्केट का एक बहुत अच्छा आइडिया हो जाए। सो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अगर आपने टेलीग्राम चैनल को हमारे ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप सिंपली हमें वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर हम लोग ओवरऑल मार्केट की बात करें तो अगर आप देखें तो मैंने आपसे हमेशा बोला, मैं हमेशा आपसे बोलता हूँ कि जब तक 17,400 के लेवल के ऊपर एक डेली टाइम फ्रेम में क्लोजिंग नहीं दिखाएगा तब तक हम लोग अपसाइड का मोमेंटम नहीं मान के चलने वाले हैं। और देखिए आज वही हुआ, एग्जैक्ट लगभग 17,450 के लेवल को जैसे टच किया, डाउन साइड के एक बहुत बढ़िया रैली देखने को मिली निफ्टी 50 में। हम लोग कल भी देखिए क्या होता है ना कि एक दिन डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिलती है, फिर नेक्स्ट डे अप साइड की, फिर डाउन साइड, फिर अप साइड। तो अगर आपको कल अप साइड की मूवमेंट देखने को मिलती है इधर से कहीं, तो आप मान के चलिए कि आप 17,400 तक के मूवमेंट देखने को आपको मिल सकती है। बट अगर इस लो को ब्रेक करेगा स्टार्टिंग 10-15 मिनट्स के अंदर, तो आपको बहुत आसानी तरीके से 17,000 के लेवल टच होते हुए दिख जाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, हम लोग बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि कल मैंने जहां पे आपको दिया था वहां से क्या मूवमेंट हुई है। तो मैंने आपसे बोला था कि अगर आपको thirty six thousand seven hundred, thirty six thousand seven hundred के लेवल की अराउंड अगर आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो आपको केवल शॉर्ट सेलिंग का सोचना है, मतलब आप अगर ऑप्शंस करते हैं तो केवल पी बाइंग करके चल सकते हैं। अब अगर आप देखें तो मैंने आपसे बोला था 36,700 के अराउंड आपको बढ़िया डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिलेगी अगर गैप अप होगा तो। अब देखिए वहाँ से कितना ज़्यादा बैंक निफ्टी में डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिली है, लगभग 37,100 की। तो आप कैलकुलेट कीजिए लगभग 600 पॉइंट की मूवमेंट आपको देखने को मिली है, है ना। तो जो भी हमारे टारगेट थे 36,500, 36,400 दोनों बहुत आसानी से अचीव हुए। तो इसमें बहुत लोगों ने बहुत अच्छा पैसा बनाया है। अब देखिए बात आती है कल की कि कल आपका क्या बैंक निफ्टी में एनालिसिस होना चाहिए। तो फ्रेंड्स अगर हम लोग डेली की मूवमेंट देखें तो अगर आप देखें तो यहाँ पे एक परफेक्ट रेजिस्टेंस का फॉर्मेशन आपको यहाँ पे भी देखने को मिलता है अराउंड 36,800 के पास। और अगर हम लोग आज की डेली की कैंडल देखें तो उसमें भी एक बढ़िया डाउन साइड की रैली देखने को मिली है। मार्केट मतलब हम लोग को निफ्टी 50 जिस साइड सपोर्ट करेगा मैक्सिमम चांस है 90% की बैंक निफ्टी में भी उसी साइड मूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। अब देखिए कल क्या हो सकता है, कल आइडियल सिचुएशन में क्या होगा। अगर मान लीजिए नॉर्मल यहीं पे ओपन होता है और उसके बाद अगर आपको डाउन साइड में मूवमेंट देखने को मिलती है 10 मिनट के बाद, तो आपने जैसे ही क्रॉस करेगा 36,080 या 36,050 का लेवल, तो आपको बहुत आसानी तरीके से 35,800 एंड 35,700 के लेवल टच होते हुए दिख जाएंगे, पहली कंडीशन। सेकेंड कंडीशन, अगर आपका बैंक निफ्टी गैप अप होता है 36,400 या फिर 36,500 के पास, जहां पे आपको एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का भी फॉर्मेशन इधर ही कहीं देखने को मिलता है। अगर यहाँ पे 5 मिनट के टाइम फ्रेम में कोई बियरिश रिवर्सल कैंडल बनती है, जैसे शूटिंग स्टार, ग्रेवस्टोन डोजी या फिर बियरिश एंगल्फिंग, तो आप बाइंग करके चलेंगे, पी बाइंग कर सकते हैं आप। और आपके टारगेट्स होंगे कहाँ तक, आपके टारगेट्स होंगे 36,200 से 36,100 के बीच में। और तीसरा क्राइटेरिया क्या है कि अगर आपका बैंक निफ्टी गैप डाउन होता है, गैप डाउन होगा अगर आपका मान लीजिए 35,900 के पास, तो आप तुरंत ट्रेड नहीं लेने वाले। अगर गैप डाउन होता है 35,900 के पास, वी हैव टू वेट, उसको पुल बैक करने दीजिए अप साइड में। कहाँ तक जाएगा, लगभग 36,300 से 36,400 के लेवल तक जाने दीजिए। उसके बाद आप वहाँ से पी बाइंग कर सकते हो या फिर आप फ्यूचर में शॉर्ट सेल कर सकते हो, और वहाँ पे आपके टारगेट्स होंगे 36,000 एंड 36,100 के। सो गाइस, हम लोग का पहला स्टॉक रहेगा मुथूट फाइनेंस। अगर आप आज की इंट्राडे की मूवमेंट देखें तो बहुत बढ़िया फास्ट मूवमेंट देखने को मिली है। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि यहाँ पे एक सपोर्ट का फॉर्मेशन है। अगर ये इसी फ्लो में इस सपोर्ट को ब्रेक डाउन करेगा तो, तो आपको बहुत बड़े टारगेट्स देखने को मिलेंगे। सो फ्रेंड्स, हम लोग मुथूट फाइनेंस में शॉर्ट सेल करेंगे। जैसे ही इस सपोर्ट का लेवल ब्रेकडाउन होगा अराउंड 1328, टारगेट्स होंगे हमारे 1320 एंड 1316, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 1335 का एक स्विंग हाई मतलब। वहीं पे हम लोग इस सपोर्ट का अगर हॉल्ट लेगा और अप साइड में अगर आपको रिवर्सल देखने को मिलता है तो हम लोग बाइंग करेंगे 1340 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 1348 एंड 1352, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 1333 का एक स्विंग लो। सेकेंड स्टॉक रहेगा फ्रेंड्स हम लोग का भारती एयरटेल। अगर आप देखें तो यहाँ पे भी एक परफेक्ट सपोर्ट का फॉर्मेशन है। और अगर हम लोग आज की इंट्राडे की मूवमेंट देखें तो मॉर्निंग में एक बढ़िया डाउन साइड की रैली देखने को मिली थी। सो अगर इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन करेगा तो 702 के अराउंड हम लोग शॉर्ट सेल करेंगे। टारगेट्स होंगे हमारे 697 एंड 695, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 706 का एक स्विंग हाई। वहीं पे अगर इस रेंज का ब्रेकआउट दिखाता है अप साइड में, इस रेक्टेंगुलर रेंज का, तो हम लोग बाइंग करेंगे 707 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 712 एंड 714, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 703 का एक स्विंग लो। तो देखिए फ्रेंड्स, आज हम लोग को ना सपोर्ट पे बहुत सारे ट्रेड मिल रहे हैं बिकॉज मार्केट ने कुछ वैसी ही मूवमेंट दिखाई है। तो अगर आप देखें तो नेक्स्ट स्टॉक रहेगा हम लोग का एम एफ एस एल। अगर आप देखें तो लास्ट में इसने लास्ट की 15 मिनट की कैंडल ने कहीं ना कहीं सपोर्ट का ब्रेकडाउन दिखाया है। कल अगर इस लो को ब्रेक करेगा तो इसमें आप बहुत बड़े प्रॉफिट्स कैप्चर कर सकते हो। सो एम एफ एस एल में हम लोग केवल शॉर्ट सेल करेंगे बिलो 764। टारगेट्स होंगे हमारे 760 एंड 758, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 767 का एक स्विंग हाई। तो फ्रेंड्स, हम लोग का फोर्थ एंड लास्ट स्टॉक रहने वाला है कल के लिए जिंदाल स्टील। अगर आप देखें तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस का फॉर्मेशन था वन टाइम, टू टाइम, यहाँ पे थ्री टाइम टच किया, फिर थोड़ा सा पुल बैक हुआ, फिर यहाँ पे इसने परफेक्ट तरीके से ब्रेकआउट दिखाया है। ये कहीं ना कहीं आप स्विंग Trading के लिए भी रख सकते हो। अगर हम लोग इंट्राडे की बात करें तो जैसे ही हाई के अराउंड मूवमेंट देखने को मिलेगी, आपको बाइंग करके एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा। सो जिंदाल स्टील में हम लोग केवल बाइंग करेंगे 512 के ऊपर। टारगेट्स होंगे हमारे 515 एंड 517, स्टॉप लॉस आपको रखना होगा 510 का एक स्विंग लो। इसका स्विंग Trading का आइडिया मैं अपने प्रीमियम Telegram ग्रुप में अपडेट कर दूंगा, तो डेफिनेटली आप हमें वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं सकते हैं। सो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग स्टॉक्स देख लेते हैं जो हम लोगों ने आज ट्रेड करने के लिए सेलेक्ट किए थे। सो पहला स्टॉक था हम लोग का डाबर। अगर आप देखें तो हमें शॉर्ट सेल करना था बिलो 530। एक हम लोग को गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है, then we have to mark swing low, और 530 का लेवल आपका ट्रेड हुआ है इधर कहीं, और आपने स्विंग हाई पे स्टॉप लॉस लगाया। देखिए थोड़ा देर पॉज लिया, अकॉर्डिंगली आपके दोनों टारगेट बहुत आसानी से अचीव हुए हैं। स्विंग हाई पे आपने स्टॉप लॉस लगाना था। नेक्स्ट स्टॉक था फ्रेंड्स हम लोग का टेकएम। इसमें भी हम लोग को एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, then we have to mark swing high, और यहाँ पे आपने ट्रेड लिया होगा अराउंड 1554 के पास। तो अकॉर्डिंगली हम लोग का पहला टारगेट तो आसानी से अचीव हुआ, सेकेंड टारगेट हम लोग का रह गया है। नेक्स्ट स्टॉक था हम लोग का एमजीएल। तो फ्रेंड्स इसमें तो स्टार्टिंग के 15 मिनट्स में इतनी बढ़िया मूवमेंट हो गई कि उसके बाद हमारा इसमें ट्रेड बना ही नहीं है। सो नेक्स्ट स्टॉक था फ्रेंड्स हम लोग का जेएसडब्ल्यू स्टील। अगर आप देखें तो बहुत बड़ी गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, हमें शॉर्ट सेल करना था अराउंड 696 के करीब। अगर आप देखें तो यहाँ पे लेवल ट्रिगर हुआ, शेयर ने लो बना दिया 692 के करीब। तो हम लोग का पहला टारगेट अचीव हुआ, सेकेंड टारगेट हम लोग का रह गया है। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टॉक था हम लोग का बायोकॉन। तो पहले स्टार्टिंग के 10 मिनट्स में बढ़िया मूवमेंट हो गई अगर आप देखें। उसके बाद अगर आप देखें तो स्विंग हाई पे आपका यहाँ पर ट्रेड बनता था, तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस हुआ है। अब यहाँ पे आप क्वांटिटी थोड़ी सी मैनेज कीजिए बिकॉज पहले से ही एक बढ़िया मूवमेंट हो चुकी है। सो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एंड अगर आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया है तो प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपका कोई भी कमेंट है आप कमेंट करके बताइए, डेफिनेटली आपको वहाँ पर रिप्लाई मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट Trading सेशन के लिए कुछ बहुत ही बढ़िया स्टॉक के साथ। Till then thanks for watching this video and bye bye.